हाय गाइस, मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए latest update. Please channel subscribe कर लेना। गाइस देखिए, TRP किंग तो एक था और वो ही रहेगा, sidharthshukla, जिसकी एक झलक देखने के लिए फैंस सब्सक्रिप्शन लेते थे, वूट का कलर्स चैनल को लगवाते थे अपने टीवी पर। सो गाइस, अब वो नहीं है तो TRP भी नहीं है, आप सभी जानते हैं। बिग बॉस के ऐसे हालात हो गए हैं ना। और देखिए, जिन कंटेस्टेंट को रिपीट किया जा रहा है बिग बॉस थर्टीन के, आप सभी जानते हैं, रश्मि आ गई हैं शो में, देवोलीना आ गई हैं, यहाँ पर जरीवाला की भी बात हो रही है कि वो भी आएंगे, आसिम के भाई हैं ही, उनकी टू कॉपी, पारस की बात चली रही है। सो ये सोच रहे हैं कि बिग बॉस थर्टीन के कंटेस्टेंट रिपीट करने से उससे TRP आएगी। नहीं, TRP तो जिससे आती थी वो है नहीं अब, और क्वीन है वो आएंगी नहीं अब। जी हाँ गाइस, देखिए, जिन कंटेस्टेंट को ये ला रहे हैं उनके बारे में ऑडियंस का क्या सोचना है, कम से कम ये देख लेते बिग बॉस वाले तो इन्हें अपना माथा नहीं पीटना पड़ता। जी हाँ, क्योंकि नेक्स्ट वीक जब ये TRP का हाल देखेंगे ना तो अपना माथा और अच्छी तरह से पीटेंगे। गाइस, मैं आपको बिग बॉस थर्टीन के कंटेस्टेंट का एक पोल दिखाने वाली हूँ, जिससे आपको पता चल जाएगा कि भाई इन कंटेस्टेंट को रिपीट करने से कुछ नहीं होने वाला, सिवाय जनता बोर होगी और टीवी म्यूट कर देगी। वैसे भी सभी बोल रहे हैं कि भाई जब भी तेज रन के जिन्हें ये ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं सीन्स आते हैं तो लोगों को वॉल्यूम म्यूट पे करना पड़ता है बिग बॉस का। जी हाँ, देखिए मैं आपको वो पोल दिखाती हूँ पहले। ये कंटेस्टेंट हैं, जनता का रिपोर्ट सेंटीमीटर, ये जियो वाले करवाते हैं, उसका है नापसंद सितारा, मनोरंजक सितारा, निराशाजनक सितारा, रोतलू सितारा, चहेता सितारा। तो आप देखिए नापसंद सितारे में 91% जो वोट मिले हैं वो रश्मि को मिले हैं। मनोरंजक में है 35% पे है माहिरा, इससे तो मैं माहिरा को ले आती सच में। और चहेता सितारा sidharthshukla, इसमें शहनाज का नाम शामिल नहीं है, नहीं तो आप जानते ही हैं एंटरटेन में वो ही टॉप पर रहती। सो गाइज, आसिम रियाज को देख लीजिए, रोतलू सितारा। जी हाँ, तो आप सोचिए ये हाल है जो पोल होता है, ये क्या खाक TRP लाएंगे। बेशक वो सीजन में कंट्रीब्यूशन सबका था, लेकिन वो जो इतनी हाई TRP थी और सबके रियल चेहरे बाहर आ रहे थे वो सिद्धार्थ और शहनाज की वजह से, क्योंकि वो अपना रियल गेम दिखा रहे थे तो लोगों को खुल के सामने आना पड़ रहा था। गाइस मैं आपको बता दूं, ये पोल अब का नहीं है, बिग बॉस थर्टीन के टाइम का ही है, लेकिन जनता की पसंद जब भी यही थे और आज भी इसी तरह से अगर पोल होगा तो यही रिजल्ट आने वाला है। आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताना और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys.